दोस्तों, World Cup 2023 का इकतीसवां मुकाबला पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच खेला गया। यह मुकाबला ईडन गार्डन के कोलकाता स्टेडियम में खेला गया। आपको बता दें कि इस मुकाबले में बांग्लादेश के कप्तान शकीब अल हसन ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। आपको बता दें, बांग्लादेश की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 45.1 ओवर में 204 रन बनाए और पाकिस्तान की टीम ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए बत्तीस दशमलव तीन ओवर में मुकाबले को अपने नाम कर लिया और World Cup 2023 के सेमीफाइनल में जाने की अपनी उम्मीदों को बरकरार रखा। दोस्तों, हम आपको बता दें, पाकिस्तान की जीत से World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में मची खलबली। दोस्तों, पाकिस्तान टीम को बांग्लादेश को बुरी तरह से हराने के बाद World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है। वहीं पर बांग्लादेश की टीम को पाकिस्तान की टीम से हार मिलने के बाद World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में बहुत बड़ा झटका लगा है। और दोस्तों, World Cup 2023 के आज के पॉइंट टेबल में सेमीफाइनल की रेस से चार टीमें पूरी तरह से बाहर हो चुकी हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं पाकिस्तान और बांग्लादेश के इस मुकाबले के खेले जाने के बाद World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में कौन सी चार टीमें बाहर हो चुकी हैं। और दोस्तों, पाकिस्तान की टीम को बांग्लादेश से जीत मिलने के बाद World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में कौन सी बड़ी खुशखबरी मिली है। वहीं पर दोस्तों, बांग्लादेश की टीम को बुरी तरह से हार मिलने के बाद World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में कौन सा बड़ा झटका लगा है और कौन सी चार टीमें World Cup 2023 में सेमीफाइनल की रेस से पूरी तरह से बाहर हो चुकी हैं। दोस्तों, पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसलिए दोस्तों, हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों, आज की इस शानदार वीडियो की शुरुआत करते हैं। पाकिस्तान और बांग्लादेश के बीच खेले गए World Cup 2023 के इकतीसवें मुकाबले में पाकिस्तान की शानदार गेंदबाजी के आगे बांग्लादेश के बल्लेबाजों ने टेके घुटने। शाहीन शाह अफरीदी और मोहम्मद वसीम की खतरनाक गेंदबाजी के आगे बांग्लादेश की पूरी टीम मात्र 204 रनों पर सिमट गई और पाकिस्तान के बल्लेबाजों ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए मुकाबले को अपने नाम कर लिया। चलिए दोस्तों, जानते हैं World Cup 2023 की पॉइंट टेबल में कौन सी टीम किस स्थान पर मौजूद है और वह कौन सी चार टीमें होंगी जो World Cup 2023 के सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेंगी।
पॉइंट टेबल में आखिरी पायदान यानी कि दसवें नंबर की टीम की बात करें तो दसवें नंबर पर इंग्लैंड का नाम आता है।
दसवें नंबर पर डिफेंडिंग चैंपियन इंग्लैंड की टीम का नाम आता है। दोस्तों, आपको बता दें, भारतीय टीम से बुरी तरह से हारने के बाद इंग्लैंड की टीम को बहुत ही बड़ा झटका लगा है। इंग्लैंड की टीम World Cup 2023 के सेमीफाइनल की रेस से पूरी तरह से बाहर हो चुकी है।
इंग्लैंड की टीम ने World Cup 2023 में अभी तक कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से एक मुकाबले में जीत और पांच मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में इंग्लैंड के दो अंक हो चुके हैं। दोस्तों, आज की इस पॉइंट टेबल में नौवें नंबर की टीम की बात करें तो नौवें नंबर पे बांग्लादेश टीम का नाम आता है।
बांग्लादेश की टीम ने World Cup 2023 में अभी तक कुल सात मुकाबले खेले हैं, जिसमें से एक मुकाबले में जीत और छह मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है।
और आज की पॉइंट टेबल में बांग्लादेश के दो अंक हो चुके हैं। दोस्तों, अगर आज के पॉइंट टेबल में आठवें नंबर की टीम की बात करें तो आठवें नंबर पर नीदरलैंड का नाम आता है। नीदरलैंड की टीम ने World Cup 2023 में अभी तक कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से दो मुकाबलों में उसे जीत मिली है, जबकि चार मुकाबलों में से हार का सामना करना पड़ा है। और नीदरलैंड के आज के पॉइंट टेबल में कुल चार अंक हैं।
दोस्तों, अगर आज के पॉइंट टेबल में सातवें नंबर की टीम की बात करें तो सातवें नंबर पर श्रीलंका की टीम का नाम आता है। श्रीलंका की टीम ने अभी तक World Cup 2023 में कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से दो मुकाबलों में जीत और चार मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। और इसी के साथ श्रीलंका टीम के World Cup 2023 में आज के पॉइंट टेबल में चार अंक हो चुके हैं। श्रीलंका इंग्लैंड और बांग्लादेश की तरह World Cup 2023 के सेमीफाइनल की रेस से बाहर हो चुकी है। दोस्तों, अगर आज के पॉइंट टेबल में छठे नंबर की टीम की बात करें तो छठे नंबर पर अफगानिस्तान की टीम का नाम आता है। आपको बता दें, अफगानिस्तान की टीम ने अभी तक World Cup 2023 में कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से तीन मुकाबलों में अफगानिस्तान की टीम ने जीत दर्ज की है, जबकि तीन मुकाबलों में उसे हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ अफगानिस्तान के पॉइंट टेबल में कुल छह अंक हो गए हैं। अगर अफगानिस्तान की टीम को World Cup 2023 के सेमीफाइनल में क्वालिफाई करना है तो उसे अपने बचे हुए तीनों मुकाबले शानदार तरीके से जीतने होंगे। दोस्तों, आज की पॉइंट टेबल में पांचवें नंबर की टीम की बात करें तो पांचवें नंबर पर पाकिस्तान की टीम का नाम आता है। पाकिस्तान की टीम ने World Cup 2023 में अभी तक कुल सात मुकाबले खेले हैं, जिसमें से तीन मुकाबलों में जीत और चार मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है और पॉइंट टेबल में छह अंक हैं।
आज की इस पॉइंट टेबल में चौथे नंबर की टीम की बात करें तो चौथे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया की टीम का नाम आता है। ऑस्ट्रेलिया की टीम ने अभी तक कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से उसे चार मुकाबलों में जीत मिली है और उसे दो मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है और उसके पॉइंट टेबल में आठ अंक हैं। अगर ऑस्ट्रेलिया के नेट रन रेट की बात की जाए तो जीरो दशमलव नाइन सेवन जीरो का बेहतरीन रन रेट है।
दोस्तों, World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में तीसरे नंबर की टीम की बात करें तो तीसरे नंबर पर न्यूजीलैंड की टीम का नाम आता है। न्यूजीलैंड की टीम ने अभी तक कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से चार मुकाबलों में जीत दर्ज की है और दो मुकाबलों में उसे हार का सामना करना पड़ा है। न्यूजीलैंड की टीम की आठ अंक हो गए हैं। उसके नेट रन रेट की बात करें तो प्लस एक दशमलव दो तीन दो का बेहतरीन नेट रन रेट है। दोस्तों, अगर आज के इस पॉइंट टेबल में दूसरे नंबर की बात की जाए तो दूसरे नंबर पर साउथ अफ्रीका का नाम आता है। साउथ अफ्रीका की टीम ने World Cup 2023 में अभी तक शानदार प्रदर्शन किया है और टीम ने अपने खेले गए छह मुकाबलों में से पांच मुकाबलों में शानदार जीत दर्ज की है, जबकि उसे एक मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा था। और आज की इस पॉइंट टेबल में साउथ अफ्रीका टीम के 10 अंक हो गए हैं और टीम का नेट रन रेट भी प्लस दो दशमलव जीरो तीन दो का बेहतरीन है। दोस्तों, अगर World Cup 2023 के पॉइंट टेबल में पहले नंबर की टीम के बारे में बात की जाए तो पहले नंबर पर हमारी भारतीय टीम का नाम आता है। भारतीय टीम ने अपने पिछले खेले गए मुकाबले में इंग्लैंड को बुरी तरह से हराकर शानदार जीत दर्ज की थी। भारतीय टीम ने अभी तक World Cup 2023 में कुल छह मुकाबले खेले हैं और टीम ने सभी छह मुकाबलों में जीत दर्ज की है। और आज की इस पॉइंट टेबल में टीम इंडिया के कुल 12 अंक हो गए हैं और टीम का नेट रन रेट भी काफी बेहतरीन है। दोस्तों, हम आपको बता दें, भारतीय टीम World Cup 2023 के सेमीफाइनल में लगभग पहुंच ही चुकी है। भारतीय टीम को अपना अगला मुकाबला श्रीलंका की टीम से खेलना है। यदि भारतीय टीम वह मुकाबला जीत जाती है तो World Cup 2023 के सेमीफाइनल के लिए सीधे क्वालिफाई कर जाएगी। दोस्तों, आपको क्या लगता है World Cup 2023 के लिए वह चार कौन सी टीमें होंगी जो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेंगी? कमेंट सेक्शन में हमें अपनी कीमती राय बताना मत भूलिएगा। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को अंतिम तक देखने के लिए दिल से धन्यवाद।